दोस्तों, काफ़ी टाइम से ना नॉलेज वाला वीडियो नहीं आ रहा था, आप लोगों की डिमांड आ रही थी, इसलिए मैं इस वीडियो को नॉलेज वाला बनाने वाला हूँ। तो इसमें दो सवालों को मेनली मैं कवर करने वाला हूँ। एक तो एक बहुत सारे लोग कोई भी बंदे के बारे में पूछते हैं, जैसे जो भी वीडियो देखते हैं और उनके बारे में पूछते हैं, सर ये Manufacture है नहीं है, कमेंट सेक्शन में भी आता है, मेरे व्हाट्सएप पे भी आता है। और दूसरा है कि हम कैसे डिसाइड करें कि हमारे यहाँ पे क्या चलता है, कौन सा वाला टेस्ट चलता है, क्योंकि नए बंदों के लिए बहुत सारी ये प्रॉब्लम आ रही है। इवन जो पुराने हैं ना, जिनको मतलब एक ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है ना, उन लोगों को भी ये प्रॉब्लम आने वाली है। तो सबसे पहले मैं इसका जवाब देना चाहूँगा कि जो भी आप वीडियो देखते हैं, जिन लोगों के बारे में मेरे से पूछते हैं, आपको बुरा लगेगा, लेकिन मैं एक चीज़ बताऊँ ना, आप बिल्कुल भी कॉमन सेंस नहीं लगाते हो, एक परसेंट भी कॉमन सेंस लगाते हो और आप बिजनेस करने का बात करते हो। बिजनेस इतना ट्रिकी है और उसमें आप इतना सीधे साधे और इतने आराम से एकदम रिलैक्स होकर बात करते हो, और मतलब मेरे खुद समझ में नहीं आता। एक चीज़ बताओ, मैं आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ, ठीक है। सपोज आप कुर्ती खरीदने वाले हो और कुर्ती का अगर आपने कहीं का किसी का भी वीडियो देखा, मेरा देखा हो, किसी का भी देखा है, वहाँ से आपने कलेक्शन मंगाया और वो बंदा बोलता है कि मैं मैन्युफैक्चरर हूँ इस चीज़ का, तो सर जी बस मैं उसके लिए एक चीज़ बोलना चाहूँगा कि 90% तो आपको तभी पता लग जाता है जब आपके पास कलेक्शन भेजा जाता है ना, तो 90% लोग ना उनके जिसने वो मैन्युफैक्चरिंग किया उसके नाम के साथ, उसके टैग के साथ, उसके लोगों के साथ ही भेजते हैं आपको कलेक्शन। तो आपको इतना तो समझ में आना चाहिए। अगर सपोज मैं B2C India आपको कोई कलेक्शन भेज रहा है, ठीक है, अब मैं बोलता हूँ मैं मैन्युफैक्चरर हूँ, लेकिन मुझे आप सामने उसमें देख रहे हो कि भाई अगर सपोज मैंने पाकिस्तानी सूट में भेज रहा हूँ तो उसमें लिख रहा है कि रिनाज लिख रहा है, या श्री फैब लिख रहा है, या डिप्सी लिख रहा है, या शारदा डिजाइनर लिख रहा है, या हूर लिख रहा है, जो भी मतलब ब्रांड का नाम लिख रहा है, और मैं उसको बेच रहा हूँ दूसरी कंपनी का माल बेच के, और अगर मैं मैन्युफैक्चरर बोलूँ तो बहुत सारे लोग तो मुझे भी मैन्युफैक्चरर मान बैठेंगे, और लेकिन जिन लोगों को पता है तो वो नहीं मानेंगे। तो ऐसा नहीं है होलसेलर ट्रेडर से खरीदना बे, मतलब बेकार चीज़ है। अगर आप बहुत कम क्वांटिटी ले रहे हो, पाँच दस हज़ार बीस हज़ार का, अगर पाँच पंद्रह हज़ार का अगर माल ले रहे हो, अगर कोई मिक्सअप करके ले रहे हो सारा माल तो प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन होलसेलर्स और ट्रेडर में भी अच्छे रेट देने वाला होना चाहिए आपको। मैंने ये है कि अच्छे रेट आपको वो दे पाए। वहाँ से भी कलेक्शन मंगाते हैं, वहाँ से जैसे ही माल आता है उस पर सामने ही जो कलेक्शन के ऊपर लिखा होगा आपको, लोगो वगैरह होगा और टैग होगा, जो भी होगा, उस पर तुरंत पता लग जाएगा आपको भाई ये इस चीज़ का मैन्युफैक्चर नहीं है। एक तो ये हो गई। दूसरा सिनारियो होता है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपने ही टैग लगा देते हैं उसमें, अपना कुछ लगा देते हैं। तो उसमें भी दो तरीका से होता है। एक तो होता है कि सपोज अगर मैं मैन्युफैक्चरिंग कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं किसी को सप्लाई दे रहा हूँ, अगर उस कोई अच्छा कस्टमर है जो अच्छा सेल लेके आ रहा है, तो वो बोलूँगा कि यार एक काम करो, मेरे नाम के टैग इस पर मेरा लगवा दो, जिससे कि ऐसा लगे कि मेरा है। तो वो लोग कंपनी ऐसा करती हैं, मतलब वो वहाँ से आएगी और आपका टैग लगा के भेज देगी। अब वो उसको अगर खाली एक हल्का सा स्टिकर मार दिया और उससे अगर मैन्युफैक्चर बन जाता है और आप लोग मान लेते हो, तो मतलब मीनिंगलेस है। और एक और सिनारियो आपने देखा होगा कि जहाँ पे लोग ना अपने नाम का ही बुकलेट छपवा लेंगे, अपने नाम का ही सब कुछ एकदम लोगो छपवा लेंगे, जैसे Real Manufacture जो आप जिस टाइप से प्रोसेस करते हैं उसी टाइप से वो करा लेंगे। यहाँ पे कोई बाउंडेशन नहीं है किसी को भी, क्योंकि फोटोशॉप वगैरह सब जगह होता है, फोटोशॉप फोटोशूट सब जगह होता है। फोटोशूट आज के टाइम पे मोस्ट ऑफली जो बड़ी बड़ी कंपनी है ना वो भी नहीं कराती हैं, आपको एक्चुअल बताऊँ ना, बहुत सारी जगह से जहाँ से वो कॉपी मारा जाता है उन्हीं के फोटोशूट से वो लोग काम चलाते हैं और अपना खाली ब्रांड का लोगो उस पर एडिट करवा के वो लोग करवा लेते हैं। इवन वो जो मॉडल का फेस है ना वो भी चेंज करवा लेते हैं, जिससे लगे कि हाँ भाई इसने खुद मैन्युफैक्चरिंग किया है, खुद ने फोटो शूट करवाया, खुद ने सब कुछ किया है। लेकिन ऐसा होता नहीं है, ये सब बहुत बड़ा गेम रहता है। एक सिंपल सा मैं आपको बात बता रहा हूँ, अगर मैं ज़्यादा डीपली बात करूँगा ना ये सब चीज़ें बताने की तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। मैं एक सीधा सिंपल सा बता रहा हूँ, अगर किसी ब्रांड ने कोई ड्रेस है वो दो सौ रुपये की निकाली है, आप उसको खरीद रहे हो, आपके एरिया में कस्टमर उसको चाह रहे हैं खरीदना और आप वो खरीद रहे हो। अब इस सेम को सेम चीज़ को कोई बंदा दो सौ रुपये में उतारता अपनी ब्रांड का उस पर लोगो लगाता है, तो एक तो चीज़ आपको इतना समझ में आया कि वो चीज़ जो आपको पहले ट्रेडर मैन्युफैक्चरिंग ट्रेडिंग जो रेट पे मिल रही थी, बाद में अपने ब्रांड का ही उसने निकाला, वो भी आपको ट्रेडिंग रेट पे दे रहा है। तो पहली बात तो आपको ये घाटा है कि जिस ब्रांड को आपके कस्टमर जानते नहीं है, जिस ब्रांड को आपके एरिया में कोई जानता नहीं है, आपको उसी रेट पे जो ब्रांडेड मिल रहा है नॉन ब्रांडेड क्यों खरीदोगे? तो इसलिए मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, जो चीज़ आपके यहाँ चल रहा है ना, जिस चीज़ जिस हिसाब से आपका जो बिक रहा है माल, उसी हिसाब का माल खरीदे, एकदम से डिस्टर्बेंस नहीं करने की ज़रूरत है। हाँ, अगर आपको बहुत बड़ा बेनिफिट हो रहा है, मतलब माल आपको सेम मिल रहा है और प्रॉफिट उसमें ज़्यादा हो रहा है, सपोज वो वाला जो ब्रांडेड था दो सौ रुपये का मिल रहा था, क्वालिटी वही थी, अगर कोई आके उसको आपको एक सौ सत्तर का देता है, वन सेवेंटी का अगर कोई आपको देता है वही माल, तो आप नॉन ब्रांड में जाने की ज़रूरत है या अननोन ब्रांड में, जो अभी ब्रांड जानी पहचानी नहीं, उनमें जाने की ज़रूरत है, तो प्रॉब्लम नहीं है। लोग पता है आजकल क्या कर रहे हैं मार्केट में, कोई अगर डिज़ाइन उनको लग गया ना कि यही डिज़ाइन है, उसका क्या करेंगे, ये कॉपी मरवा लेंगे, कॉपी मरवा के अपना नाम का स्टिकर लगा देंगे और अपने नाम का बुकलेट उसमें से प्रिंट करवा लेंगे। तो फिर लोगों को लगता है अरे यार इसका तो ये खुद का लोगो दिख रहा है, सब कुछ दिख रहा है, तो इसका है। तो मैं एक चीज़ आपको बता रहा हूँ, जो ब्रांडेड चीज़ ने आपको बना के दिया है ना, वो वाला क्वालिटी वो मेंटेन नहीं करते हैं, क्योंकि उनको ज़्यादा बचत चाहिए उसके अंदर, ठीक है। तो इससे अच्छा है कि आप जो ब्रांडेड चीज़ खरीदें उसी में जाएं, क्योंकि एक तो वो आपको रेट कम कर, करके नहीं देगा, तो क्यों आप अननोन ब्रांड में जाने का, जब ब्रांडेड चीज़ आपको मिल रही है, वही रेट में मिल रही है, आपके कस्टमर आपको चाह रहे हैं वो लेना वही ब्रांड का। तो क्योंकि ऐसा होता है जब नई ब्रांड रहती है ना तो उसको कोई पे नहीं करना चाहता उतना, तो आप भी पे नहीं करें सामने वाले को। और दूसरा सवाल था कि हमारे एरिया में कौन सा टेस्ट चलता है और किस किस ब्रांड का माल चलता है, कैसे स्टाइल में माल चलता है, तो हम कैसे पहचानें। तो उसके लिए एक सिंपल सा है, आपको दो जगह जाना पड़ेगा आपके ही एरिया में। आपके जहाँ पे भी मार्केट है, जहाँ पे रिटेल काउंटर हैं, बहुत सारे रिटेल, रिटेल काउंटर हैं, वहाँ पे आपको जाना है। कम से कम दस दुकान पे जिस तरीके का आप बिजनेस करने वाले हो, अगर साड़ी का बिजनेस करने वाले हो या सूट का बिजनेस करने वाले हो, उसी शॉप के अंदर जाना है और वहाँ पे जाके जस्ट कलेक्शन देखना है उनका। ऐसे कम से कम दस दुकान का देखना और उन पर ध्यान से देखना किस टाइप का कंपनी का है, किस कंपनी का है, क्योंकि वहाँ पे भी लोगो लग रहा होगा। बहुत से लोग ऐसा है लोगो छुड़ा देते हैं, ठीक है, लेकिन जनरली आपको कम से कम 80 परसेंट लोगों के पास एज इट इज़ सब कुछ दिख जाएगा, क्योंकि उनको पता है कि कोई रिटेल वाला बंदा डायरेक्ट Manufacture से या वहाँ से तो खरीदने वाला नहीं है, ठीक है। तो बहुत सारे लोग नहीं छुड़ाते हैं और बहुत सारे लोगों को पता भी नहीं होता इसका मतलब क्या है, ठीक है, रिटेल काउंटर पे तो वो लोग नहीं जनरली छुड़ाते। तो एक तो आपको ये आइडिया हो जाएगा कि हमारे यहाँ पे किस टाइप का टेस्ट चल रहा है, किस किस ब्रांड का माल चल रहा है। दूसरा हो गया कि आपके एरिया में ना पक्का जो सिटी रहती है, बड़ी सिटी रहती है, उनके अंदर पक्का होलसेलर बैठे होंगे, Wholesale और ट्रेडर बैठेंगे जो अच्छे खासे ट्रेडिंग करते हैं। तो वहाँ पे आप रिसर्च करके लोगों से पूछ के, वैसे तो लोग जनरली जो दुकानदार हैं वो तो आपको कभी बताने वाला नहीं हो, आसपास से जुगाड़ लगा के आप वहाँ पे पहुँचे, वहाँ पे जो जो माल बिक रहा है ना, जो लोग वो सप्लायर दे रहा है, समझ लो कि वो वाला आपका टेस्ट का है। तो अभी अगर आप बड़े लेवल पे काम करना चाह रहे हो तो वहाँ से जो भी ब्रांड का माल है, जो भी आप लिख लो उसका ब्रांड का नाम, फिर आप यहाँ से डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर ले लो। अगर आप बहुत छोटे लेवल पे करने वाले हो तो आप वहाँ से ले लो। और जो लोग इस तरीके का अगर काम नहीं कर पाते, मान लो उनको पता ही नहीं लगता है कि उनके यहाँ पे होलसेलर कौन सा है, ठीक है, रिटेल मार्केट में तो पता ही रहता है जनरली, लेकिन होलसेलर का बहुत लोगों को पता नहीं है, टेस्ट पता नहीं है और उनके जो मैन्युफैक्चरर उनका पता नहीं है। तो उसके लिए मैंने मेंबरशिप निकाला है, B to C India membership. Paid जरूर है, इसमें आपको चार्ज देना पड़ेगा। इसके अंदर आपको मैन्युफैक्चरर्स का डिटेल मिलेगा, जिसमें Pakistani suit, kurti, gown, lehenga, suits और आपका Fabric, इसमें सारे मैन्युफैक्चरर्स के आपको लिस्ट मिल जाएगा, जिससे आप डायरेक्ट वहाँ से खरीद सकते हो। इसके साथ साथ भी आप अगर मेरा गाइडेंस भी चाहिए, मेरे से कुछ जानकारी चाहिए, आपको और भी कुछ डीप नॉलेज चाहिए, क्योंकि हर चीज़ यूट्यूब पे मैं नहीं बता सकता, तो वो भी आपको हेल्प मिल जाएगा, जिससे कि आप और अच्छा ग्रो कर पाओगे, फास्ट ग्रो कर पाओगे। जो भी आपसे चार्ज किया जाएगा वन टाइम किया जाएगा, फुल टाइम आपको सपोर्ट रहेगा। बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको नहीं पता है और मेरे हिसाब से आपको टाइम टाइम वेस्ट भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि उसमें बहुत टाइम लगता है ये सब कलेक्ट करने के लिए। मैंने बहुत सारा एक्सपीरियंस लिया है, इस बेस पे मैं आपको बताता हूँ और उसी बेस पे मैं आपको डायरेक्ट गाइडेंस देता हूँ। अपना ग्रुप बना हुआ है, उसके अंदर भी आप एक दूसरे जो व्यापारी हैं वो शेयर करते रहते हैं अपना एक्सपीरियंस। तो ज्वाइन करने के लिए आप स्क्रीन पर जो नंबर दिया है उस पर आप व्हाट्सएप करें और आपका मेंबरशिप का डिटेल मेरे से लें और आपको इंटरेस्टेड है तो आप ले लें। वीडियो कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताएं और एक से लेकर दस तक रेट करें। So thank you.